तनातन धर्म सूर्य उभराख शात्र वीरो उठो चलो कली युग के इस कली युग का है अंतनिकट आया तंधी काल इन युगों युगों का अब समीप आया साधना के महापरवकों साथ है लाया सभीको नमस्कार जगतगुरु भगवान स्रीक्रिष्ण ची के चर्णों में खृतगता पुर्वक वन्दन करता हूँ सनातन संस्ता एवं हिंदु जनेजागरती समीती द्वारा आयोजित धर्म समवाद इस विशेश कालेकरम में मैं गुरुराज प्रभू आप सभी का हालीक स्वागत करता हूँ धर्म समवाद में पित्रपक्ष्ण के निवित्रप हमारी विशेश माने का शुरू है पश्चिमी नेशों में माता पिता के सम्वान के लिए वर्ष में एक बार मदरडे और पादरडे मनाते हैं परन्तु भारत में माता पिता का केवद सम्वान ही नहीं उनकी संता ने उनकी निरंतर सेवा भी करती हैं। और इतना ही नहीं माता-पिता अत्वा अंद्र परिजनों की मुत्यु के उपरांद उनकी अगली आत्रा निर्विद्न रूप से हो। इसके लिए परतिवर्ष पित्रुपक्ष में श्राद्दा दिविदीवी किये जाते है श्राद्द केवल कर्मकांड नहीं एक धर्मविद्जान कैसे है यहां हम इस मालिका से समझ कर लेंगे। साथ ही श्राद्द से जुड़े आपके प्रश्ण और सोशल मीडिया के माध्यन से चल रहे दुश्प्रशार का हम इस मालिका के माध्यन से उत्तर भी देंगे। पारा सवबाध्य है कि पित्रुपक्ष्यम और शाद्द इस विशाय में मारिकदर्शन करने के लिए हमारे साथ पूझनिय निलेश सिंग्बाल जी उपस्तित है। पूझनिय निलेश सिंग्बाल जी आपका इस धर्मसवबद में स्वागत है। आज के धर्मसवबद का प्रारंप करने से पूर्वद हम पूझनिय निलेश सिंग्बाल जी का परिश्चय समझ कर लेंगे। आप समुद्रि जहाज निर्मितिक शेतर के अभियंता है। आपने सनातन संस्ता के मार्ग दर्शन में साधना कर संतपद प्राप्त किया है। अध्यात्मिक शेतर के अधिकारी संत भी है। आप पूर्णकालिन रूप से हिंदु धर्म के प्रचार प्रसार का कारिय कर रहे हैं। और इसी कारिय रितु आप मिरंतल प्रवास करते हैं। अध्यात्मी क्षेत्र और सामाजिक क्षेत्र का अनुभव आपके पास है। अमारा स्वभाग्य है, आज इनका मार्गदर्शन हम सभी को मिलने वाला है। आईए, तो आज के दर इस धर्मसंपात का पहला प्रशन हम पुजिनी निलेश जी से पूछते हैं। अनिक वाण, वंच्वृत्ती में आने वाली बादा से पित्रों के कष्य का संबंध जोड़ा जाता है। तो इसका निश्ची तुरुट से तक पर यह क्या है, यह हम आज से जानना चाहते हैं। जी, गर्ब धारण होने पर कुछ शीशु का जन्म, सुक और सुलबता से होना आवश्यक होता है। गर्ब में जीव का प्रवेश, उसका विकास और गर्बवती माता की प्रसन्नता, साथ ही उसका सहसुलब प्रसब क्या केवल आवश्यदी से होना संबंव हैं। उसके लिए इश्वरी कुरुपा भी होनी आवश्यक होती है। उसके लिए ब्रह्मान्डी की निर्मिती करने वाली शक्ती की कुरुपा होनी चाहिए। पुर्वज हमारे वंच रक्षक हैं। इसलिए श्याश्वत कुलधर्म याने कुलाचार पालग और श्रादादी धर्म का गंबिर्ता से पालन करना चाहिए। कुलधर्म टाले गए और उससे मातरदोश और पितरदोश बढ़ गए तो उससे उस परिवार को कश्ट होता है। श्रादादी कुलधर्म का पालन करने से वंच शुद्धी हो जाती है। इसलिए श्याश्वत कुलधर्म एवं श्रादादी धर्म का पालन करना बहुत आवश्यक है। ब्रह्म्म वैवर्त पुरान बताता है कि देवकारी की अपेक्षा पित्रकारी अधिक महत्वपुर्ण है, इसलिए सभी मंगल कारियों में भी हमने देखा होगा कि नांदी श्राद्य का विदान सबसे पहले होता है, तो ये जो सम्मंद जोडा जाता है, ये इस प्रकार से है और ये बहुत आवश्यक है कि श्राद्यादी चुकुल धर्म का आचरण हुआ में करना आवश्यक है, अगला प्रिश्न हमें ये लगता है कि ये वंच शुद्धी, अत्वा वंच वृद्धी के ये श्राद्य का अपने जो महत्व बताया है, पर लोग ये कैसे समझे कि उ लोग, श्राद्यादी, विदी और साधना भी नहीं करते हैं, इस कारण आज लगबक सभी को ही अत्रुक्त पुरोजों के लिंग दिहों के कारण कश्ट होते हैं, हमें पुर्वज कश्ट दे रहे हैं, अध्वाग पुरोजों के कारण कश्ट होने की संभावना है, इस में कश्ट है अत्वा नहीं, इसका अनुमन लगाय जा सकता है, अब कुछ उधारण में बता रहा हूँ, जैसे घर में निरंतर कलह होना, एक दुसरे में सामन जस्ट से न होना, नौकरी न लगना, घर में पैसे न टिकना, किसी को गंबीर, रोग या कोई बिमारी होना, सभ परिसितियां अनुकुल होने के बावजुद भी विवाह न होना, पती-पत्नी में अनुबन रहना, गर्वधारणा न होना, गर्वधारण होने पर गर्वपाद होना, संतान का जन्म होने पर उसका मंद बुद्धी, मंद बुद्धी का अत्वा दिव्यांग होना, और पर पुरोजों में अनुमान लगाना आसान हो सकता है कि इसमें पुरोजों के माध्यम से कष्टो हो रहे हैं और यदि इस प्रकार के कष्टो हो तो ऐसा समझा जा सकता है कि ये पुरोजों की अत्रुप्ति के कारण है श्राद्द विदी करने से पुरोज संतुष्ट होते हैं औ तो यह इसके पिछे का एक महत्वपुर्ण शास्त्र बताए जाता है जी आपने जो अभी ये लक्षन बताए है इससे सामान भी व्यक्ति भी उसे पित्रदोश है या नहीं या निश्चित रुप से समझ सकता है तो अगला प्रश्ण हमारा है कि श्राद्द के अन्य कुछ ल कि मारा गरोड पुराण इसमें भी कहा गया है इसके संदर में एक श्लोक है आयूहू पुत्रान यशहा स्वर्गम किर्तिम पुष्टिम बलं श्रियम पशुन सौक्यम धनम धान्यम प्रापनुयात्त पित्र पुजना इसकारति यह है कि आयूश्य, पुत्र, यश, स्वर्ग, किर्ति, पुष्टि, बल, लक्षिमी, पशु, सुख, धन, अनाज जैसी प्राप्तियां पित्र पुजन अर्था श्राद्द करने से होती है और श्राद्द में विद्यवान, विधियों के कारण, पुर्वजों को भी समय समय पर एक सुरक्षा कबच प्राप्त हो जाता है जी, दर्शकों, गरूर पुरान के इस स्लोक से ही श्राद्द के अनेक लाप पुजनी निलेजी ने हमें सपश्ट किये हैं श्राद्द के अनेक प्रकार भी बताये जाते हैं तो दर्शकों को आप अनेक प्रकारों की बारे में भी कुछ बताईए श्राद्द के अनेक प्रकार हैं यह सबी मत्सि पुराण है तो मत्सि पुराण में श्राद्द के नित्य श्राद्द, नैमित्यक श्राद्द और काम्य श्राद्द यह प्रमूख तीन प्रकार बताए गए हैं यह मुस्कृति में इन थीन प्रकारों के साथ ही नांदी श्राद्ध एवं पारवन श्राद्ध यह भी मुख्य प्रकार बताये गए हैं और शास्तर में कुल 96 प्रकार के श्राद्ध बताये गए हैं उनमें से एकोत दिष्ट, सपिंडी करन श्राद्द, पारवन श्राद्द, महाले श्राद्द एवं नांधी श्राद्द ये पाँच प्रकार प्रचलीत है पित्रपक्षमे महाले श्राद्द किया आ जाता है तो भादरपद कुरुष्ण प्रतिपदा से लेकर अमावा सयतक किये जाने वाले शराद्द को पारवन शराद्द कहते हैं यह शराद्द के अलग-अलग प्रकार है पुझनी निलेशी शराद्द विदी में एक विदी रहता है जिसमें जो पिंड रखा जाता है उसको कवेत वारा स्पर्श करना होता है इसको लेकर अनेग पर उपहास किया जाता है तो इस विशे में आप क्या बताएंगे? अब यह जो अपने प्रश्ण पुछा है बहुत लोग इसके संदर में पुछते हैं मैं तो सबसे पहले यह बताना चाहूंगा कि जो इसे अंदविश्वास ठहरा रहे है मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि उन्हें श्राद्द के विशे में ना ही कुछ जानकारी है और ना ही उन्होंने जानकारी लेने का प्रयास किया है हिंदूों को लाब देने वाले ऐसे विदी के विशे में अश्रद्धा उत्पर्न करने का एक प्रयास है इसका शास्त्र में अमिबाय बता रहा हूँ कवे ने पिंड को चुना इसमें श्राद्ध विदी में पिंड को कवे का स्पर्श होना महत्वपुर्ण सुत्र होता है श्राद्ध में पिंडदान के समय से पुरोजों का आभान किया जाता है पुर्वोजों के अत्रुक्त इच्छाओं के आपूरती पिंड के माध्यम से ही की जाती है सर्व समाने लोगों में वासना अधिक होती है इसलिए उनके लिंग देह से विशम, अर्तात रजा एवं तमप्रदान तरंगे बाहर निकलती है कववा जो है वो अधिकाधिक विशम तरंगों को आकर्शित करने वाला एक पक्षी है इसलिए उसे ये तरंग प्रतित होते है पुर्वोजों की लिंग देह जब पिंड की ओर आकर्शित होती है तब पिंड विशम तरंगों से भारित हो जाता है इन तरंगों की ओर कव्वा भी तुरनेता करशित हो जाता है इसलिए पिंड को कव्वे का सुपर्श होने का आर्थ ये है कि पुरोजों का शुराद्यस्थल पर आकर उनकी संतुष्टी होने का ये दरशक है इसी को कववे के द्वारा निवाला लेना या कववे का निवाला ऐसे भी खा जाता है वासना से युक्त लिंग देह और मनुश्यों के मध्य कववा एक कड़ी का काम करता है और लंबे समय तक प्रतिक्षा कर भी पिंडो को कववे का स्पर्श नहीं हुआ तो उस मृत वेक्ति की कौनसी इच्छापुर्ण है यह हमें समझ में नहीं आता है और उसे कभी भी उसकी इच्छापुर्थी का आश्वासन भी नहीं दिया जा सकता है क्योंकि वो हमारे वेश्की बात नहीं है कभी कभी तो 24 घंटे पस्चाद भी पिंडो को कववे का स्पर्श नहीं होता है ऐसे समय में दर्ग का कववा बना कर पिंडो को उसका स्पर्श कराया जाता है यह कववे के द्वारा पिंडो को स्पर्श करने का जो महत्व है यह हमें इससे समझ में आता है जी, सभी को केवल इतना ही पता होता है कि पिंड को कोवे का स्पर्श होना अवशक है, पर अद्रश्य अर्थाच सुक्ष्म विश्व में क्या प्रक्रिया होती है या आपने हम सभी को बहुत अच्छे से समझाया है एक आक्षे और भी उटाया जाता है कि श्राद्य करने का अधिकार महिलाओं को नहीं है हिंदु दर्म महिलाओं को दुयम स्तान देता है, इसके कारण ऐसा भी कहा जाता है इस विशे में धर्मशास्त्र क्या कहता है या आप हम सभी को बटाएं ये भी एक महतवपुर्ण प्रश्न है क्योंकि इस प्रकार टिपड़ने करने वाले श्राद्य विदी को मानते हैं कि नहीं पहले उन्हें ये बताना पड़ेगा यदि वो श्राद्य विदी को ही अंध विश्वास मानते हैं तो उने इस प्रकार से प्रश्ण करने का कोई अधिकारी नहीं है वैसे भी श्राद्ध के व्याक्या में ही हमने समझ लिया था कि श्रद्धा से जुड़ा होय श्रद्ध है श्रद्धा से श्राद्ध होता है तो यहां पर श्रद्धा का प्रश्ण है शराद करने के अधिकार के संदर में हिंदु धर्म में प्रत्यक मृत्वेक्ति का शराद हो और उसे सब्धती प्राप्त होगी इसका विधान बताया गया है जो बालक है जिसका उपनय न हुआ हो वो भी शराद कर सकता है बेटी बिशराद कर सकती है, पोत्र कर सकता है, प्रपोत्र, पत्नी, संपत्ती में बागिदार लड़की या लड़का, नाती, पोता, पत्नी, सगा भाई, भतीजा, चेचरे भाई का लड़का हो, वो भी कर सकता है पीता और माता भी कर सकते हैं बहु, बड़ी और छोटी बेहन के बच्चे मामा, सपिंड अर्था साथ पिड़ी तक कुल के कोई भी कर सकते हैं समानोदक अर्था साथ पिड़ी के पस्चात के गोत्र के कोई भी कर सकते हैं शिष्य कर सकता है, उपाध्याय कर सकते हैं, मित्र भी कर सकता है और जमाई वो भी श्राद्य कर सकते हैं, तो इस क्रम से पहला ना हो तो दुसरा श्राद्य करें ये शास्त्र विदान है। धर्म में ये भी बताया गया है कि किसी मृत्य व्यक्ति के कोई भी संबन्दी ना हो तो उसका श्राद्य करने का करतव राजा का होता है इससे ध्यान में आता है कि श्राद्य विदी अमुक व्यक्ति नहीं कर सकता इसलिए नहीं किया गया हिंदु धर्म में ऐसा बोलने का अवसर किसी को भी नहीं दिया जाता है हिंदु धर्म में एकमात्र ऐसा धर्म है जो मुर्त्य के पस्चाद भी प्रत्यक वेक्ति का विचार करता है अब शास्तरों में लड़की, पत्नी, माता और बहु को श्राद्द करने का अधिकार का विदान बताया गया है बले ही ऐसा हो परन्तो आज कल के श्राद्द विदी करने वाले पुरोईद जो है वो महिलाओं को श्राद्द करने के लिए अन्मती नहीं देते हैं इसका कारण ये है कि पहले महिलाओं का भी मोजी बंदन होता था आज के समय में ये संसकार सभी वर्णों में बंद होने के कारण उसके अनुसार महिलाओं का श्राद्द करना भी बंद हुआ है परंतु संकट काल में अर्था श्राद्द करने के लिए अगर कोई भी उपलब्द नो हो तो श्राद्द न करने के स्तान पर महिलाओं को श्राद्द करना चाहिए यह एक महत्वपुर्ण बात भी अवे साथ में ध्यान में रखने आवशे है जी पुछने निलेशी हिंदु धर्म में महिला भी श्राद्द कर सकती है यह महत्वपुर्ण जानकारी आपने थी साथी कौन किसका श्राद्द कर सकता है इसके विशय में आपने विस्तार से हमें जानकरी निश्चिती इससे दर्शकों को लाग होगा आज का अंती प्रशन हम अब देखेंगे कि पित्रपक्ष में श्राद्द करने के लिए अधिक लाबदाई तिथी कौन सी है यह हम जानका चाहेंगे अब भादरपद मास जो होता है भादरपद मास के कुष्ण पक्ष को पित्र पक्ष कहा जाता है और ये पक्ष पुरोजों का प्रिय पक्ष है इस पक्ष में पुरोजों का श्राद्द करने पर वे पुरे वर्ष बर संतुष्ट रहते हैं और वर्ष श्राद्य करने के पश्चात पित्र पक्ष में भी श्राद्य करना आवश्य होता है और एक श्राद्य है वो है भरणी श्राद्य गया क्षित्र में जाकर श्राद्य करने से जितना फल मिलता है उतना ही वल पितर पक्ष के भरणी नक्षतर में श्राद्य करने से मिलता है इसलिए ऐसे भरणी श्राद्य कहा गया है श्राद्य के अनुसार वर्ष श्राद्य के पस्चात भरणी श्राद्य करें वर्ष श्राद्ध से पुरुव सपिंडी करन श्राद्ध किया जाता है ततपस्चात भर्णी श्राद्ध करने से मृतात मा को प्रेत योनी से मुक्ति मिलती है ये श्राद्ध प्रत्य पित्र पक्ष में करना अवश्य गए आज प्रचलीत प्रत्य प्रत्य के अनुसार व्यक्ति की मृत्य के बारवे दिन सपिंडी करन श्राद्ध किया जाता है इसलिए प्रचलीत प्रत्य के अनुसार मृत्य व्यक्ति होने के पश्चात उसी वर्ष आने वाले पित्र पक्ष में भरने श्राद्ध किया जाता है को कुल के सभी पुर्वज इनके लिए श्राद्द किया जाता है। यदि पुरे वर्ष में निरंतर और पितरपक्ष की अन्य तितियों में श्राद्द करना संभव नहीं हुआ, ऐसी इस तिति में आमावास्य को श्राद्द करना अत्यनत आवशक है। क्योंकि ये पितरपक् पितरपक्ष के आमावासय स्रवादिक उचितिति है। इस दिन अधिकतर सभी गरों से कम से कम एक ब्राह्मन को भोजन के लिए आमंतरिक किया जाता है। जी, धर्शकों यह ओनलाइन सचन नियमित रूप से प्राप्त करने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राब अवश्य करें। इसके लिए www.youtube.com.hindujagruti वहाँ पर वीडियो के नीचे सब्सक्राइब। इस पर आप क्लिक करें और साथ ही घंटी के चित्र पर क्लिक करें। पुझीद निलेशी बहुत बहुत धन्यवाद आख आपने हमें श्राद्य के विषय में अनेक महतोपुल्ड जानकारी दी। साथ से जुड़ी अन्य जानकारी के लिए भी आपका मार्गदर्शन देंगे। इसी के साथ आज के धर्मसंबाद को यही पर हम विराम देते हैं। आज के इस कारेक्रम संबंदी आपके यदि कुछ सुझाव है, कोई प्रश्न है तो अवश्य फेस्बूक के कमेंट बॉक्स में लिखे। भगवान स्रीकृष्ण की असीन कृपा से आज का यह विशेश दर्मसंबाद संपन्दम हुआ है। ऐसे मैं घुशित करता हूं। करता हुआ है। करता हुआ है। कि यह विवान संपनी पूं छोता है। कि यह विवारफ वाद्स प्रश्क का यह विवाच करता हुआ है। झाल झाल